हलो किट्स आज हम पढ़ेंगे चेप्टर वन का सेकंड पार्ट पिछले दिनों मैंने फर्स्ट पढ़ा दिया था अपना चेप्टर है वाट, वेहर, हाउड और वें उसका सेकंड पार्ट हम सूरवात करेंगे उसकी पेज नमबर फोर से, नीची देखिये, you can see finding out about the past past के बारे में, प्राचिन समय के बारे में प्राचिन कल के बारे हम पता लगाईए किस प्रकार से था, क्या पर, कैसी परिष्टे थे परिष्टितिया थी, किस प्रकार के आउसर थे there are several ways of finding out about the past past के बारे में जानने के कई तरीके हैं, one is to search for and read books that were written long ago एक तो यह है, कि या तो उसके बारे हम पता लगाएए या वे पुस्तके हैं, जो कि बहुत लंबे समय पहले, बहुत समय पहले लिखी गई थी उनको पढ़ कर हम past के बारे में जान सकते हैं these are called manuscripts, उनको क्या बोलते हैं? manuscript, because they are written by hand क्योंकि उनको हम हाथ से लिखते हैं अब manuscript, menu means हाथ और script means लेखनी, जिस चीज को हम हाथ से लिखते हैं उसको manuscript बोलते हैं, menu means हाथ और script means लेखनी, जो लेख लिखावाता हूँ, manuscript this comes from the latin word menu अब manuscript में देखिए जो latin word menu है menu का मतलब हाथ जो मैंने बता दिया है और script मतलब लेखनी, जो लिखे होती है हाथ से लिखे हुई चीज, यानि कि manuscript these were usually written on palm leaf or on the specially prepared bark of a tree known as the birch या तो इसको जो palm leaf जो होती है तार का जो पेड़ होता है उसकी पत्य पर लिखा जाता है या मिश्व स्परकार के जो पेड़ा होते है बिर्च उसकी बार्क बयाने की छाल पर लिखा जाता है और यह कहां पर ग्रो होते हैं himalai which grows in the hemalai जो कि himalai पर उपते हैं over the years, manuscripts many manuscripts were eaten away by insects somewhat destroyed but many have survived और जो इसक्रिप्ट लिखी गई है प्राचिन समय में जो इसक्रिप्ट लिखी गई है बहुत सी स्क्रिप्ट तो क्या है इंसेट्स के द्वारा कुतर दी गई है उसको नस्ट कर दी गई है यह और बहुत सी ऐसी के जो आज भी जीवी थे आज भी उनको समरक्षित कर के रखा गया है ओफन प्रिजर्ड इन टेंपल्स एंट मोनिस्टरी और एसी जो मैनुस्क्रिप्ट से उनको कहाँ पर प्रिजर किया गया है कहाँ पर समर्चित किया गया है मंदिरों में और मठों में इस बूक्स ड़्ट विद आल काइंड्स अब सब्जेक्स रिलिजिज से संबंदी जानकारी होती है राजाओं के जीवन के बारे में इसमें जानकारी हमको प्राप्त होती है मेडिसिन्स दवायों के बारे में और साइन्स के बारे में हमको इन बुक्स से पता चलता है besides there were epics, poems, plays, many of these were written in Sanskrit. Others were in Prakrit language used by ordinary people. Prakrit language में भी लिखे गए है और Sanskrit में भी लिखे गए है we can also study inscriptions और हम सीला लेक के बारे में भी study करते हैं सीला लेक अब क्या है? these are writings on relatively hard surfaces such as stones are metal अब यह inscriptions क्या होते हैं जिसको सीला लेक बोलते हैं या तो यह पत्थरों पे लिखे जाते हैं hard जो मजबुत पत्थर होते हैं या metals धातू ओपर लिखे जाते हैं sometimes kings got their orders in script so that people could see, read and obey them और कभी कि बोसी बार मतलब राजाओ ने भी क्या किया है अपने orders को क्या किया है उनको पत्थरों पे लिखाया है या metals पे लिखाया है ताकि लोग उनको देख सके उनको पढ़ सके और उनकी बातों को का अनुर्षान कर सके there are other kinds of inscriptions as well where men and women recorded what they did और दूसरी पकार की भी inscriptions होती है जिसमें उस समय के लोगों ने क्या किया वो उसके लिखा हुआ होता है for example kings often kept records of victories in battle example के रुप में हम लेते हैं कि उस समय जो राजा उना जो जीत हासिल की है जो victories उन्होंने प्राप्त की है उनके बारे में भी वो inscription के रुप में लिखते हैं can you think the advantages of writing on hard surface and what could have been the difficulties अब देखिया आप यहाँ पर आपको जो चीतर दिख रहा है यह कुराना inscription है this inscription dates to about 2200 या 2250 years ago 2250 साल पहले का inscription है and was found in kandhar और यह कहाँ पर मिला था kandhar में जो आज क्या है kandhar का नाम क्या है अफगानिस्तान it was inscribed on the orders of a ruler named asoka और यह किसके आडर पर लिखा गया था किसके आदेश पर लिखा गया था asoka के आदेश पर यह लिखा गया था देखिये अब asoka के बारा हम chapter 8 में पढ़ेंगे when we write anything we use a script जब हम कोई चीज लिखते हैं तो हम script का use करते हैं scripts consist of letters or sign और scripts में क्या होता है या तो हम उसको अक्षरों के माध्यम से लिखते हैं अक्षर उसके उपर लिखते हैं राया कुछ निशा निशा उसके ओपर्णास या sign होते हैं symbol type होते हैं उसके उपर when we read what is written or speak we use a language और जब हम when we read what is written or speak और जब हम जो लिखते हैं या हम जो बोलते हैं we use a language यानि कि हम लिखते समय या बोलते समय हम किस का उप्योग करते हैं लेंगवेज का उप्योंप करते हैं भासा का उप्योंप करते हैं इस इंस्क्रिप्ट वास इंस्क्रिप्ट in two different scripts and language ओट जई basically इंस्क्रिप्ट जो लिखा हुआ ago ारे दो ऐलग अलग scripts और भासा ओं में लिखा गया है उपर में Greek और नीचे aramic language में which were used in this area वो उस समय के उस एरिया में उस समय use की जाती थी अब यही पर बढ़ेंगे बाद there were many other things that were made and used in the past बहुत सार यही चीजे हैं जो कि past में बनाई गई थी और उनका उपयोग गया था प्राचिन समय में बनाई गई थी और उनका उपयोग किया गया था those who study these objects are called archaeologists और वे वेक्ति जो इन objects का अध्यन करते हैं या उनके बारे में बताते हैं वो क्या कहलते हैं? archaeologists they study the remains of buildings made of stone and brick वो उन buildings का study करते हैं उन इमारोत की study करते हैं जो brick से यानि की इटो से और stone पत्थरों से बनी होती हैं जिसके उपर paintings होती हैं और buildings के अलावो painting के माध्यम से और मूर्ति के अध्यन से भी वो प्राचिन समय के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं they also explore and excrete वे क्या करते हैं वो सीजों का invention भी करते हैं जमीन के अंदर होती हैं उनकी खुदाई करके उनके बारे में अध्यन करते हैं और जिससे वो इसा क्यों करते हैं to find tools, weapons, ports, pens, ornaments and coins जिससे वो tools के बारे में जानकारी प्राप्त कर से के किस प्राकार के हत्यार का उप्योग करते थे उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं बरतन किस प्राकार के होते थे उस समय के किस प्राकार के ornaments जिवरोदा का उप्योग करते हैं सब हम जान सकते हैं some of these objects may be made of stone others of bones baked clay are metals और यह जो अपन weapons है port से बरतन है, ornaments है यह या तो चटानों से बने होते हैं पत्थरों से बने होते थे या हड्यों से बने होते थे या baked clay, मिट्टी से बने होते थे objects that are made of hard imperishable substances usually survive for a long time ऐसी चीजे ऐसी वस्तुए जो कि hard और imperishable sorry, imperishable substances ऐसे पनारतों से जो नस्ट नहीं होते हैं उनसे बनी होती है वो लंबे समय तक survive करती है page number 6 देखें आपर you can see some pictures over here left में देखें यह left पन जैसे पढ़ेंगे बुगे से तो अपने left में जो रहेगा जैसे अपन पढ़ेंगे तो इसके left में apart from an old city उस समय के पूराने समय के जो प्राचिन समय के जाता था उस समय के जाता था ports like these were used about 4700 years ago और इस परकार के जो बरतोनों का उप्योग कब के जाता था 4700 साल पहले अब राइट साइड में देखें an old silver coin एक पूराना प्राचिन समय का सिक्का हैं पर coins such as these और इस परकार के सिक्के were in use from about 25 years ago इस परकार के जो सिक्के थे पच्चिस साल पहले उप्योग में लाए जाते थे कब पच्चिस साल पहले in what ways is the coin different from the ones we use today अब देख किस परकार आप में इसको पता लगा सकते हैं शिक्कों को देखें भई उस समय के सिक्के के सिक्के थे और आज के सिक्के किस परकार के हैं अब यहां पर archaeologists also look for bonds of animals, birds and fish to find out what people ate in the past अब लोग प्राचिन समय में पुराने समय में क्या खाते थे उसका पता लगाने के लिए उस समय के जानवरों की हड्डियों की तलास मेरते हैं उस समय जो जानवर थे उनकी हड्डियां के आज पता लगा कर ढूंड कर पता लगा कर वो जान नप चाहते थे कि किस परकार वो भूजन करते थे Plants remains survive for more rarely if seeds of grains or pieces of food have been burnt यदि हम जो अनाज होता है उसके बीजों को या लकडियों के टूकडों को अगर हम जला दें तो हम plants के remains के बारे में पता नहीं लगा सकते हैं या इस plants क्या होते हैं बहुत समय तक जीवित नहीं रहते हैं कौम समय तक जीवित रहते हैं अब historians इसके नीचे देखें historians historians that is scholars who study the past historians यानि कि इतिहासका इतिहासकार वे person वे व्यक्ति होते हैं जो past का अध्यान करते हैं प्राचिन समय का अध्यान करते हैं उस समय किस प्रकार की वेवस्ताय थी किस प्रकार की building थी किस प्रकार के लोग क्या करते थे किस प्रकार का खाना वो खाते थे किस प्रकार कपड़े पहनते थे वो सभी का अध्यान कोन करता है हिस्टोरियन्स इतियासकार often use the word source to refer to the information found sorry historians that is scholars who study the past often use the word source to refer to the information found from manuscript inscription and archeology once sources are found learning about the past becomes an adventure और जब एक बार हम inscription के बारे में manuscript के बारे में अगर हम जान जाते हैं तो फिर past को जानने का एक मतलब एक सहसिक कारे हो जाता है as we reconstruct it bead by bead so historians and archeologists are like detectives historians और archeologists क्या है detective भी हम उसको कह सकते हैं जासूस जो क्या करते हैं चीजों को ढूंते हैं जासूस की तरह चीजों को ढूंते हैं जानवर की से हम historians को जासूस भी कह सकते हैं वन पास्ट और मेनी अब नीचे दिखिए एक पास्ट या बहुत सारे पास्ट पास्ट प्राचिन समय पुराने समय बहुत लंब बहुत वर्सों पूर्वका जो समय है वह पास्ट डिद यू नोटिस दा टाइटल आप इस बूक आपने इस बूक का टाइटल देखा है पहला नमबर पर देखिए आप पहले जो सबसे पहला पेश है अब पास्ट क्या है अब पास्ट यू पास्ट विए पास्ट प्लूरल रूप इसने बताया गया है ताकि हम इस बात के लिए अपना ध्यान खिश सके कि पास्ट जो है अलग-अलग ग्रूपों के समय के लिए या अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग है जैसे की हर्डर्स जो जानव को चराने क्याम करते है वो या फार्मर्स उनका जीवन जो है राजाओं और राणियों की सक के जीवन से कितना है क्या है डिफरेंट है जो मर्चंट से उनका जीवन है कारिगारत के जीवन से डिफरेंट है अलग है आल्सो एस इस ट्रू इवन तुड़े और वो आज भी सत्य है पीपल फालोग डिफरेंट प्रेक्टिसेशन कस्टम्स इन डिफरेंट पार्ट्स अलग-अलग छेत्रों में लोग अलग-अलग रिती रिवाजों को मानते हैं उनका अनुसरन करते हैं फॉर एक्जापल तुड़ेंट पीपल लिविग इन दा अडमान आइसलेंड गेट देर ओन फूट बाइफिशिंग अंटिंग अंडमान आइसलेंड जो है वहाँ के जो लोग है वो क्या करते हैं अपना जो भोजन मस्ली पकड़ कर मस्ली कर सिकार कर और जंगल की जो प्रोड्यूस होते हैं उनको इखटा करके अपने भोजन की वह व्यावस्ता करते हैं अपने बोजन के लिए दूसरों पर निर्भर हैं तो आज इस प्रकार की जो विभिनेता हैं वो पास्ट में भी थी कब थी पास्ट में भी besides there is another kind of difference इसके अलावा एक दूसरे प्रकार का भी difference है we know a great deal about kings and the battles they fought because they kept records of their weakness आज के समय में भी हम प्राचिन समय में राजा उने जो युद्ध लड़े थे ठीक है उसको आज भी हम उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं जो राजा महराजय थे वह अपने जो भी युद्ध लड़ते थे जो भी कारे करते थे उनका वो क्या करते थे ? रेकाड रखते थे जनरली ओर्डिनरी पीपूल सच अ हंटर्स, फिस्शिंग फॉक, गैदर्र, फार्मार्स, हर्डर्स did not keep records of what they did राजा महराजा उने अपने क्रिया कलपों के अपनी victories के record रखे लेकिन उस समय के जो किसान थे हडर्स थे वो जो दूसरे लोग थे सिकारी लोग जो थे वो अपने records नहीं रखते थे वाहिल आर्केलोजी helps us to find out about their lives, there is much that remains unknown और आर्केलोजी जो होते हैं वो क्या करती हैं, हमको उन चीजों के बारे में उनके जीवन के बारे में जानने के लिए या हमको information देते हैं, यह कह सकते हैं लेकिन बहुत सारी यसी चीज़े हैं there is a much that remains unknown लेकिन बहुत सारी यसी चीज़े हैं जिनको हम जानते नहीं है अब डेट का मतलब क्या होता है अगर मनलो आपको कोई डेट के बारे में पूछा आप क्या बोलेंगे तारिक बताओगे, महिना बताओगे या साल भी बताओगे कि आज इतनी तारिक है, इतना महिना है और साल यह है जिसे कि 2000, 2001 या आज का 2019 या आज का 2020 इस प्रकार से आप बताओगे इस यह साल है, इस यह साल है इसको गिनते है जो जिजस क्राइस है, उनके जन्म से है So, 2000 means, 2000 years after the birth of Christ तो 2000 मतलब की Jesus Christ के जन्म के बाद के साल 2000 साल मतलब कैसना है 2000 साल फिले, मैं तो यू कह सकता है कि जिजस क्राइस्ट का जन्म 2000 साल पहले है मैं तो कहने के मतलब यह है कि 2000 याने कि आज से 2000 साल पहले, जिजस क्राइस्ट का जन्म हुआ all debts before the birth of Christ are counted backwards और वे सबी debts जो कि Jesus के जन्मक के पहले की है उसको हम backward के रूप में गिनते हैं पीशे से गिनते हैं and usually have the letters BC और letters कौन से होते हैं? BC BC का मतलब होता है before Christ यानि कि Christ के पहले in this book we will refer to debts going back from the present using 2000 is our starting point that's all for the today और बाकी का अगले पार्ट में हम बताऊंगा पढऊंगा